सबक नंबर तीन, महमूद गजनवी और बुढ़िया। महमूद के हाल में मौरखों ने एक बड़ा दिलचस्प किस्सा लिखा है, जिससे मालूम होता है कि वो एक नेक दिल और मुनसिफ मिजाज था और जब कोई उसको नेक मशवरा देता था तो गो उसकी तबीयत के ख़िलाफ़ होता, फ़ौरन मान लेता था। लिखा है कि गज़नी से ईरान को जो सड़क जाती है उस पर बलूची कज़ाकों ने मजबूत किला अपनी जाए पनाह बना लिया था। जो सौदागर उस राह से गुज़रते वो कज़ाक उनको कत्लो गारत करते। एक दफ़ा उन्होंने ताजिरों के एक कारवां को लूट लिया और खरासां के एक नौजवान को मार डाला। इस नौजवान की बुढ़िया माँ रोती पीटती दाद ख्वाही के वास्ते महमूद के दरबार में हाजिर हुई। बादशाह ने जवाब दिया कि वो मुकाम मेरे पाए तख्त से इतने दूर दराज फासले पर है कि वहाँ की वारदातों का इंतज़ाम दुश्वार है। ये सुनकर उस मज़लूमा ने कहा, फिर ऐसा मुल्क जिसकी अमनो अमान का बंदोबस्त तुझसे नहीं हो सकता, अपने कब्ज़े में क्यों रख छोड़ा है और उस पर हुकूमत व हिरासत का दावा क्यों करता है? बुढ़िया की इस बेबाकाना तकरीर और सच्ची बात ने बादशाह के दिल पर ऐसा असर किया कि वो फ़ौरन उन कज़ाकों के गारत करने पर मुस्तैद हो गया और आइंदा के लिए हुक्म दे दिया कि जो काफ़िला इस राह से गुज़रे उसके हमराह एक फ़ौजी गार्ड जाया करे। यहाँ पर जो अल्फाज हैं इनके मीनिंग्स आपको किताब के लास्ट में मिल जाएंगे, आप वहाँ पर देख सकते हैं। सबक नंबर चार, महमूद गजनवी और कुंवर राय वाली कन्नौज। एक बार सुल्तान महमूद गजनवी ने कन्नौज पर योरिश की। ये शहर उस ज़माने में निहायत आरास्ता व पेरास्ता, बारौनक व मालामाल और राजा कुंवर राय का दारुसल्तनत था। जब सुल्तानी लश्कर करीब पहुंचा तो उसकी अज़मत व शौकत देखकर राजा को ताबे मुकादमत ना हुई।
नाचार सुल्तान के रूबरू खुद हाजिर होकर इजहार अज्ज़ो नियाज़ किया। ये कैफियत देखकर सुल्तान का दिल भी नरम हो गया। शाहाना लुत्फ़ मदारात से पेश आया और उसके मुल्क माल से कुछ तारुज़ ना किया। तीन रोज़ तक राजा के यहाँ मेहमान रहा और बवक्त रुखसत वादा किया कि अगर कोई गनीम तुम्हारी अजियत के दर पे होगा तो इमदाद इआनत के लिए मैं ख़ुद आऊँगा। जब सुल्तान वापस चला गया तो राजगान हिंद ने इस इत्तिहाद इखलास पर उसको सख्त लानत मुलामत की और राजा कालिंजर के साथ होकर दरबार कनौज पर सबने हमला किया। सुल्तान ये खबर पाकर हस्ब वादा अपने दोस्त की कमक के वास्ते रवाना हुआ, मगर कबल इसके कि वो यहाँ पहुँचे कुंवर राय का काम तमाम हो चुका था। सबक नंबर पाँच, गर्मी का मौसम। मई का आ पहुँचा है महीना, बहा चोटी से एड़ी तक पसीना। बजे बारह तो सूरज सर पे आया, हुआ पैरों तले पोशीदा साया। चली लू और तड़ाके की पड़ी धूप, लपट है आग की गोया कड़ी धूप। ज़मीन है या कोई जलता तवा है, कोई शोला है या पछुआ हवा है। दरो दीवार है गर्मी से तपते, बनी आदम है मछली से तड़पते। परिंदे उड़के हैं पानी पे गिरते, चरिंदे भी है घबराए से फिरते। दरिंदे छुप गए हैं झाड़ियों में, मगर डूबे पड़े हैं खाड़ियों में। न पूछो कुछ गरीबों के मकान की, ज़मीं का फर्श है छत आसमां की। न पंखा है न टूटी है न कमरा, ज़रा सी झोपड़ी मेहनत का समरा। अमीरों को मुबारक हो हवेली, गरीबों का भी है अल्लाह बेली। सबक नंबर छः, सुल्तान नासिरुद्दीन। दिल्ली के बादशाहों में सुल्तान नासिरुद्दीन बड़ा नेक और खलीक, शुजा, आबिद और सखी था। उसका दरबार और सल्तनत का साजो सामान तो निहायत शानदार था।
मगर अपनी बोदोबाश का ख़ास महल निहायत सादा और बेतकल्लुफ़ था और बादशाहों की तरह इसकी हरम सरा बेगमात और कनीज़ों की छावनी ना थी। सिर्फ एक बेगम थी, वही बेचारी घर का सब काम काज करती, खाना भी अपने हाथ से पकाती। एक रोज़ इस नेक बख्त बीबी ने सुल्तान से दरख्वास्त की कि एक लौंडी बावर्ची खाने का काम करने को ख़रीद लीजिए तो बेहतर हो, रोटियां पकाने से मेरे हाथ झुलसते हैं। सुल्तान ने जवाब दिया कि शाही ख़जाना रियाया का माल है, मेरा हक उस में कुछ नहीं कि रुपया लेकर लौंडी ख़रीदूँ। मेरा ज़ाती ख़र्च कुरान शरीफ की किताबत से चलता है, इसमें सिर्फ खाने पहनने का गुजारा हो सकता है। ए बेगम, तू सब्र के साथ इस मशक्क़त को बर्दाश्त कर, उम्मीद है कि खुदा आखिरत में इसका अज्र देगा। तमाम उम्र उस बादशाह की फ़कीराना बसर हुई, हमेशा इबादत इलाही और परहेज़गारी में मशगूल रहा। अपने मुसारिफ के वास्ते सल्तनत के ख़जाने से उसने कभी एक हुब्बा नहीं लिया, सिर्फ कुरान मजीद की किताबत पर औकात बसर की। एक बार किसी अमीर ने इस ख़याल से कि बादशाह के हाथ का लिखा हुआ कुरान है, मामूल से ज़्यादा दाम दिए। ये अमर सुल्तान को नागवार खातिर हुआ, इसलिए आइंदा से खुफिया तौर पर हदिया करने का एहतिमाम किया। इसी बादशाह के अहद सल्तनत में हलाकू खां मुग़ल का एलची आया था। इसके इस्तकबाल को सुल्तान का वज़ीर बलबन बड़ी शान व शौकत के साथ निकला, जिसकी जिलू में पचास हज़ार सवार, दो लाख प्यादे और दो हज़ार जंगी हाथी थे। उस वक्त तबलो नकारे की सदा, नफीरियों का शोर, हाथियों का चिंगाड़ना, घोड़ों का हिनहिनाना, हथियारों का चमकना, आतिशबाजी का छूटना, ऐसा अजीब हंगामा था जिसने मुग़ल सफ़ीर के दिल पर बड़ा असर किया। जब उसको सुल्तानी दरबार में बार मिला तो बारगाह की आराइश और उसमें आली जाह शहजादों, ज़ीशां अमीरों और हिंद के राजा महाराजों का हुजूम देखकर और भी दंग रह गया।